C.I.E.T. N.C.E.R.T. presents Trilingual Dictionary of History for Schools इतिहास विद्यालायों के लिए त्रिभाशी शब्द कोश तारीख की लुगत स्कूलों के लिए सहलसानी English Letter A Index, Word and Page Number Absolutism, Absolute Rule, Absolutist Page 1 Afaqi Page 1 Agacha Page 1 Aghaz Page 1 Agricultural Revolution Page 2 Ahinsa Page 2 Ajivik Page 3 Al-Fatiha Page 3 Allied Page 3 American Indian Page 4 Amil Guzar Page 4 Amir Umra Page 4 Amphora Page 4 Anglican Church Page 5 Anthropology Page 5 Anulom Page 5 Apartheid Page 5 Arabesk Page 5 Arabic Language Page 6 Armaic Page 6 Page 6 Aarasi Page 6 Arche Page 6 Archeobotany Page 6 Archeology Page 7 Archeozoology Page 7 Archives Page 7 Page 7 Aristocracy Page 8 Erotine Wear Page 8 Artifact Page 9 Artisan Page 9 Aarevart Page 9 Aashram Page 9 Ashwamedha Page 10 Aulia Page 10 Austro-Lopithecus Page 10 Exus Powers Page 10 Now let's move to the Dictionary of History Page 1 Absolutism Absolute Rule Absolutist The term is used primarily as a political concept in history. It refers to the unchallenged authority of a ruler who, as in this case of the medieval monarchs, exercised temporal power on the basis of the divine right of kingship. With the emergence of the nation-states in Europe in the 15th and 16th centuries, absolutism reached a new high, when the monarchs exercised authority in all matters pertaining to the state as well as the church. Such absolute rules, as were seen in the European nation-states, came also to be defended by absolutist philosophers like Thomas Hobbes in his 17th century work, Leviathan. The essence of this doctrine was best expressed in the 18th century France by Louis XIV, who famously said, I am the state. इतिहास में इस शब्द का प्रयोग प्राथमिक रूप से एक राशनीतिक संकल्पना के रूप में किया जाता है. इसका तात्पर किसी ऐसे शासक की निर्विरोध सत्ता से है, जो मध्यकाली इन राजाओं की तरह, राजत्व के दैवी अधिकार के आधार पर अपनी लौकिक शक्ति का प्रयोग करता था. पंध्रवी और सोलवी शताब्दियों में यौरप में राष्ट राजियों के उदय के बाद, जब राजाओं ने राज्य तथा चर्च दोनों से संबन्थित मामलों में अपनी सत्ता का प्रयोग करना शुरू कर दिया, तब निरंकुष्तावाद ने एक नई उचाई प्राप्त कर ली. ऐसे निरंकुष्ता पूर्ण नियमों का जो यौरपिये राष्ट राज्यों में देखने को मिलते थे, ठॉमस हॉप्स जैसे निरंकुष्तावादी दाश्निकों द्वारा, सत्रही शताब्दी में अपनी पुस्तक लेवियाथन में भी समर्थन किया गया. इस सिध्धान्त के मूलतत्व को अठारवी शताब्दी के फ्रांस में लुई चौद्वे द्वारा अपने सुप्रसिध कथन मैं ही राज्यों में सर्वत्तम रीती से अभीव्यक्त किया गया. मुतलकीत, मुतलकुल इनान कानून, मुतलकुल इनान, तारीख में बुन्यादी तौर पर इस इस्तला का इस्तेमाल एक सियासी तसवर के तौर पर किया जाता है. इस से मुराद किसी हुकमरा का वो इक्तियार है जिसे चैलेंज ना किया जा सके. जैसे के अजमनाए वस्ता में बादशा अपनी माददी अख्तियारात का इस्तिमाल बादशाहत के खुदादाद हक के तोर पर करता था यूरोप में पंदरवी और सोलवी सदियों में कौमी रियासतों के जहूर के साथ मुतलगीत को इस वक्त नया उरूज हासिल हुआ जब बादशा ने रियासत और कलीसा से मुतालिक तमाम आमलात में अपने एक्तियारात का इस्तिमाल शुरू कर दिया इस किस्म के मुतालिक कवानीम की मुदाफ़त जो यूरोपी कौमी रियासतों में आम थे थॉमस हॉब्स जैसे मुतलकुल अनान फलसफियों ने सत्रवी सदी में अपनी तसनीफ लियूथन या लेवियाथन में की इस सियासी अकीदे की रू का खुलम खुला इजहार अठारवी सदी के फ्रांस के लूई चारधम के मशूर कौल में हुआ जिसमें उसने कहा मैं ही रियासत हूँ आफाकी The term refers to the nobles in the Bahmani kingdom who had come from West Asia. They were Persians, that is Iranian. Mehmood Gawaan was a famous Afaqi noble who came from Iran and had risen to the post of Vakil-e-Sultanat, that is Prime Minister in the Bahmani state. आफाकी इस शब्द का तातपर्य बहमनी राज्य के अभिजात वर्ग के लोगों से है, वे फारसी अर्थात एरानी थे. Mehmood Gawaan एक मशहूर आफाकी अमीर था, जो इरान से आया, और बहमनी राज्य में वकील-e-Sultanat अर्थात प्रधानमंत्री के पत पर पहुँच गया था. अफाकी इस इस इस्तिला से मुराद बहमनी हकूमत के वो आमरा हैं जो मगरिबी एशिया से आये थे, वो पारसी यानी इरानी थे. महमूद गवाँ मशूर अफाकी अमीर था, जो इरान से आया था, और बहमनी रियास्त में वकील-e-Sultanat यानी वजीर-e-Aजम के मनसब पर फाइस था. आगाचा The term refers to the concubines, that is, lesser आगा, who occupied the lowest position in the hierarchy of Mughal Haram. They received cash and land grants for their maintenance. See also, आगाज आगाचा इस शब्द का तातपर उन उपपतनियों से हैं, जिन्हें मुगल हरम के पदानुकरम में सबसे निचला स्थान प्राप्त था. उन्हें अपने भरन पोशन के लिए नगदराशी तथा जमीन दी जाती थी. आगाचा इस इस्तिला से मुराद वो खवातीन याने आगाएं हैं जिन्हें मुगल हरम में मरातिब के लिहाज से सबसे कम रुत्बा हासिल था. इन्हें अपनी गुजर वकात के लिए नकद और जमीनी एतियात मिलते थे. मजीद देखें आगाचा आगाचाज The term refers to the wives of the Mughal emperors who did not come from a very noble family. Unlike the begums, who came from royal and aristocratic families, they did not get huge amount of cash and valuables at the time of marriage. आगाचाज had low status in the royal household. हीरबाई, also known as जैनाबादी, was the famous आगा ओफ औरंगसीब. See also आगाचा. आगा इस शब्द का प्रयोग मुगल बाश्चाहों की उन पतनियों के लिए किया जाता था, जो बहुत अमीर परिवार से नहीं आती थी. उचे शाही खानदानों से आने वली बेगमों की तरह आगा को शादी के समय बहुत अधिक धन्दौलत नहीं मिलती थी. आगा को शाही घराने में नीचा उहदा दिया जाता था. हीरबाई, जिसे जैनाबादी भी कहा जाता था, औरंगसेब की एक मशूर आगा थी. आगाचा भी देखें. औरंगसेब की मशूर आगा थी. मजीद देखें आगाचा. Page 2 Agricultural Revolution In a historical sense, the phrase refers to a significant change that took place in early societies when human beings switched over from the practice of hunting-gathering to agriculture to meet their demands for food. The detailed evidence of this change is most visible in the sights of the ancient Mesopotamian civilization, dating back to 8000 BCE. Since this transformation occurred towards the end of the Neolithic period, the phenomenon is also described as the Neolithic Revolution. However, in modern times, the phrase refers to the significant jump in agricultural produce that was first witnessed in England in 18th century, and then in other Western European countries and the United States of America on account of improvements in agricultural techniques and livestock breeding, consolidation of small land holdings, raising of new crops, etc. Krishikranti इतिहासिक दृष्ष्टी से इस शब्द का तात्पर्य आरंफिक समाजों में हुए उस महत्वपूर्ण परिवर्तन से है, जब मनुष्य ने अपने भरण पूशन के लिए शिकार संग्रहन की पद्धती को छोड़कर कृशी को अपनाया. इस परिवर्तन का विस्तित साक्ष इसा से आठ हजार वर्ष पहले प्राचीन मेसोपोटामियाई सब्भिता के अनेक स्थलों पर स्पष्ट मिलता है. चूकि ये परिवर्तन नव पाशानकाल के अंतिम वर्षों के आसपास हुआ, इस लिए इस घटना को नव पाशानकालीन क्रांती भी कहा जाता है. किन्तु आधुनिक काल में इस शब्द का प्रयोग खेती के उत्पादन में हुए उस उल्लेखनीय उच्छाल के लिए किया जाता है, जुक्रिशी तथा पशुपालन की तकनीकों में हुए सुधार, खेती की जमीन के छोटे छोटे टुकडों की चकबंदी, नई फसलों की खेती आदी के फल सुरूप, अठारमी सदी में सर्व प्रथम इंग्लिंड में, और तथ पश्चात अन्य पश्च्चिम यॉरप के देशों तथा सयुक्त राज्य अमरीका में आया, जराई इनकलाब तारीखी नुक्ता नजर से इस फिक्रे से मुराद अब्तिदाई समाज में रुनूमा होने वाली गेर मामूली तबदीली से है, जब इनसान ने अपनी गिजाई जरूरतों की तक्मील के लिए जराई माश, गिजाई अजनास की तलाश और जमा करने के तरीके को छोड़ कर जर्रात की तरफ रुजू किया, इस तबदीली के मुतालिक तफसीली शुवाहिद, 8000 कबल मसी कदीम मैसो पोटा में आई तैजीब के मुक्तलिफ मुकामात में साफ नजर आता है, चुँके ये तबदीली हिजरी दौर के इखतिताम पर हुई थी, इसलिए इसे हिजरी इनकलाब के तोर पर भी बयान किया जाता है, तहम दौर जदीद में इस फिक्रे से मुराद जरई पैदावार में एक एहम चलांग है, जो पहली मरतबा अठारवी सदी में, बरतानिया में और इसके बाद जरई तकनीकियों और मवेशियों की अफजाईश नसल में तरक्की, जमीन के छोटे-छोटे तुकडों के अलहाक और नई फसलों की काश्टकारी वगेरा के नतीजे में दूसरे मगरिबी मुमालिक और रियासते हाए मुताहद्दा अमरीका में देखने को मिलती है। Ahinsa. It is a Sanskrit word which literally means non-violence or non-injury to all living beings. Since ancient times, it has been one of the central principles of Jainism. The principle had also been emphasized by Gautam Buddha. In modern times, its greatest advocate and practitioner was Mohandas Karamchand Gandhi. In the words of Gandhiji, complete non-violence is complete absence of ill-will against all that lives. According to him, freedom could not be won without non-violent Satyagraha. Thus, Ahinsa became an inseparable constituent of Gandhian Satyagraha. Accordingly, it was to be used in a manner in which a Satyagrahi could achieve his or her goals by self-suffering and not by violence under any circumstances. As a result, Gandhian Satyagraha assumed such forms as fasting, picketing or sit-ins, non-cooperation and even civil disobedience. Ultimately, this strategy made the British equish to India's struggle for freedom. Ahinsa Ahinsa, Sanskut Bhasha ka shabd hai, jis ka shabdikar thai, kisi bhi prakar ke jivadhariyo ko hinsa, kshati ya kashd na pahuncha raha. Prachin kaal se hi, ye jain dharma ke mukhe siddhaantho me se ek raha hai. Gautam Buddha dvara bhi is siddhaanth par bal diya gya tha. Aadhunik kaal me, Mohandas Karamchand gandhi, Ahinsa ke sabse bade sa marthak aur palan karta thai. Gandhi ji ke shabdho me, sampoorn ahinsa ka matlab hai, sabhi jivadhariyo ke prati, durbhavna ka poorna abhav. Unkei anusar, Ahinsa ke satyagrahae ke bina, swatanthruta praapta nahi ki jasa sakti. Is prakara, Ahinsa, Gandhi waadhi satyagrahae ka, ek abhinna angbaan gai. Ataha, satyagrahae ka prayog, is prakara kiya jana tha, ki jis se satyagrahi, ahatma utpilun dvara, na ki kisii bhi paristhiti mei hinsa dvara, aapne lakshyong ko praapta kar sake. Iske phadaso rup, Gandhi ji ke satyagrahae ne, Anshan, dharna, asahiyog, yahaan tak ki, savinay avagyya jaisen kai rup lhe lye. Anthodh gatwa, is rananiti ne, British shasan ko, bharatiyya swatanthruta sangram ke samaksh, ghutne-tikne ke liye majbure kar diya. Ahinsa, yani adhm tashadud. Ahinsa, sanskrit lovez hai, jiske lovezhi maine, adhm tashadud, yas sabhi jahanadaron ki, azar sani se gureez hai. Qadhim zamane se hi, ye jain matke bunyadhi uçulon ka, eek jazo raha hai. Is uçul per, gautam buddh ne bhi zore dya tha. Asr-e-jadid mein, is uçul ke, azim tareen hi maaiti, aur perukar, mohan daas karamchand gandhi thay. Bakol gandhi ji, tamám ziru ke saad, berabar bertao, se kalhi ahtiraz hi, mukamal adhm tashadud hai. Unke mutabik, adhm tashadud per, mubni satyagrahe ke bagayr, azadhi haasil nahi ki jaa sakti. Čnaché, adhm tashadud gandhi aai satyagrahe ka naguzer uçul ben gaya. Lihaza, iska istimal is torp par kiya jana chahiye, कि satyagrahe kisī bhi tarah ki shiddat iختiyar kie bagayr, apna hudf haasil kar sakay. Agarče zati musibetیں berdaasht karna pade. Natiijan, gandhi aai satyagrahe ne bhuuk hartaal, dharnay, yani ahtjaj me bäythna, adhm taawun और civil naafirmani जैसे tariqe apnaye, bhala aakhir इस tadbír na azadhi ke liye jari hindustan ki jaddo-jahed ke saamne bhartaniya ko ghutne tekne par majboor kar diya. Page 3 Aajivik The term refers to a sect founded by Makhaliputta Gosala in circa 6th century BCE in Middle Gangetic Basin. He was a contemporary of Gautam Buddha and Mahavira. The Aajivik believed that everything in life was predetermined and hence human action could not influence any event or process. The Mauryan ruler Ashoka donated caves to the Aajiviks in the Barabar hills near Gaya. It never became a large sect, though it survived in some parts of South India until the 16th century. Aajivik इस संप्रदाय की स्थापना Madhya Ganga Kshetra में, छठी शताब्दी ईसापूर्व में, Gautam Buddh और महावीर के समकालीन मखली पुत्थ गोसालने की थी. Aajivikों का विश्वास था कि जीवन में सब कुछ पूर्व निर्धारित है और इसलिए मानव कार्य किसी भी घटना या प्रक्रिया को प्रभावित नहीं कर सकते. मौरे समराड अशोक ने Aajivikों को गया के पास बराबर की पहाड़ियों में गुफायदान में दी थी. Aajivik कभी बड़ा पंथ नहीं बन सका. हालां की ये दक्षन भारत के कुछ भागों में इसा की सोलमी शताब्दी तक बना रहा. Aajivik इस इस्तला से मुराद उस फिरके से है जिसकी बुनियाद गौतम बुध और महावीर के हम असर मखालिपुत्ता गौसाला ने तकरीबन छटी सदी कबल मसी गंगा के वस्त में रखी थी. Aajivik इस बात पर यकीन रखते थे कि जिन्दगी में हर चीज पहले से मतीन है. इसलिए इनसानी अमल किसी हादसे या कारवाई को मुतास्र नहीं कर सकते. मौरियाई हुकमरा अशोक ने गया के करीब बराबर पहाडी में Aajivikों को गार अतिया में दिया था. ये भी बड़ा फिर्का नहीं बन सका. अलबत्ता जुनूबी हिंदुस्तान में सोलवी सदी तक कायम रहा. अल-फातिहा The term literally meaning opener is the first chapter of the Holy Quran. It has seven verses अल-फातिहा इसका शाब्दिक अर्थ है खोलने वाला. ये गुरान का पहला अध्याए है. इसमें साथ आयते हैं जिनका अल्ला से मागदर्शन और कृपा दृष्टी प्राप्त करने के लिए पाठ़ किया जाता है. अल-फातिहा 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 इसमें साथ मिलकर प्रतम विष्व युद्ध में केंद्रिय शक्तियों अर्थात जर्मिनी, आस्ट्रिया हंगरी और तुर्की के विरुद्ध और दृतिय विष्व युद्ध में धुरी शक्तियों अर्थात जर्मिनी, इटली और जपान के विरुद्ध लडाईयां लड़ी थी. प्रतम विश्व युद्ध के दौरान मित्र शक्तियों में Great Britain, France और रूस शामिल थे ये शक्तियां 1914 की लंदन संधी के दौरा एक जुट हुई थी दुटिये विश्व युद्ध में Great Britain और France ने एक बार फिर मुख्य मित्र शक्तियों के रूप में युद्ध किया जब युद्ध आगे चलता रहा तो ततकालीन सोवियत संग और सयुक्त राज अमेरिका भी 1941 में इन शक्तियों के साथ आ मिले इत्तिहादी ताकतें सुला के जरिये मुत्ताहिद हुई थी दूसरी आलमी जंग के दौरान बरतानिया और फ्रांस ने एक बार फिर एहम इत्तिहादी ताकतों की हैसियत से लड़ाई की जब जंग आगे बढ़ी तो सौव्यत यूनियन और रियासत हाय मुतहद्ध अमरीका भी 1941 में इन ताकतों में शामिल हो गए आलवार, it is a Tamil term which means one who is absorbed in the divine. It denotes twelve devotees of Vishnu circa 7th to 9th centuries CE, whose devotional songs were collected by Nathamuni in Alhira Divya Prabandham, i.e. 4000 holy hymns. In आलवार भक्ति, the relationship between the devotee and God was often expressed in terms of the lover-beloved relationship. In some cases, the mother-child relationship was also a form of worship. However, the focus was entirely and exclusively on the love of the God. The आलवारs came from diverse social backgrounds. आलवार ये एक Tamil शब्द है, जिसका आर्थ है, भगवान के ध्यान में मगने रहने वाला विक्ती. ये शब्द Vishnu के उन बारह भक्तों का सूचक है, जिनका आविर्भाव ईसा की सात्वी से नवी शताब्दियों में हुआ, और जिनके भक्ती गीतों को नात्मुनी द्वारा नली इरा दिव्वे प्रबंधम अर्थात चार हजार पवित्र भजन में संग्रहित किया गया. आलवार भक्ती में भगवान और भक्त के बीच के संबंध को अकसर प्रेमी प्रेमिका के संबंध के रूप में व्यक्त किया गया था. कुछ मामलों में माता संतान का संबंध भी भक्ती का एक रूप था हाला कि भक्ती का केंद्र पोर्ण और अनन्य रूप से भगवान के प्रती प्रेम ही था आलवार भक्त भिन भिन सामाजिक प्रिश्ट भूमियों से आये थे आंडाल एक मात्र स्त्री आलवार संत थी भक्तियांदोलन नायनार भी देखें पेज फोर आलवार आलवार तमिल इस्तिला है जिससे मुराद ऐसा शक्स है जिसने खुद को खुदा की जात में गुम कर दिया हो इससे मुराद विश्नु के वो बारा भक्त है जिनका तालुक सात्वी से नवी सदी इस्वी से था जिनके भजनों को नात्मनी ने नलीरा दिव्य प्रबंधम यानी चार हजार मुकद्दस हमदों में यकजा किया आलवार भक्ती में भक्त और खुदा के दर्मियान रिश्टे का इजहार अक्सर महबूब और हबीब के मानिंद पाए जाने वाले रिश्टों की शकल में किया गया बास सूर्तों में मा और बच्चे का रिश्टा भी एक तरह की इबादत थी बहरहाल बला शिर्कत गैर खुदा की महबबत पर मुकम्मल तौर पर जोर दिया गया आलवारों का तालुक मुक्तलिफ समाजी पसमंजर से था अंडाल तना खातून आलवार भक्ती मजीद देखें भक्ती तहरीक नयानार American Indian The term is generally used to describe the indigenous people of the Americas that is North and South America The other term that is now commonly used is Native American Such descriptions of the indigenous peoples of the Americas came into practice following the arrival and settlement of the white Europeans i.e. 15th to 16th century in these continents American Indian इस शब्द का प्रयोग आम तौर पर उत्तरी और दक्षणी अमेरिका के मूलनिवासियों के लिए किया जाता है आज इन लोगों के लिए सामानित्ध नेटिव अमेरिकन अर्थात स्वदेशी अमरीकी शब्द का प्रयोग किया जाता है अमेरिका के मूलनिवासियों के लिए इन शब्दों का प्रयोग उस समय शुरू हुआ जब गोरे यॉरपवासि पंधरमी से सुलमी शताब्दियों में इन महाद्वीपों में आये और यहीं बस गए अमरीकन इंडियन आमतोर पर इस इस्तिला का इस्तिमाल अमरीका यानी शुमाली वजुनूबी अमरीका के मुकामी लोगों को बया करने के लिए किया जाता है दूसरी इस्तिला देशी अमरीकन है जो के अब बिलुमूम इस्तिमाल की जाती है अमरीका के असल बाशिंदों के लिए इसका इस्तिमाल इन बर्रे आजमों में सफेद फाम यूरोपियों की आमद और आबाद होने याने पंदरवी से सोलवी सदी के बाद शुरू हुआ आमिल गुजार The term refers to a land revenue collector who was in charge of revenue collection at the सरकार level during the मुगल पीरियद See also सरकार आमिल गुजार इस शब्द का तातपर भू राजस्व संग्रहक से है जो मुगल काल में सरकारी सतर पर राजस्व संग्रह का प्रभारी अधिकारी होता था सरकार भी देखें आमिल गुजार आमिल से मुराद माल गुजारी वुसूल कानन्दा है जिसके जिम्मे एहद मुगलिया में सरकारी सतय पर माल गुजारी वुसूल करना था मजीद देखें सरकार अमीन The term refers to a surveyor appointed for assessing the land revenue As an official, his presence is traced from the times of Shir Shah During Shah Jahan's period, Amin was appointed in every mahal i.e. a village or a group of villages and used to assist Shikdar i.e. Pargana level officer for the collection of revenue see also mahal अमीन इस शब्द का तातपर्य भू राजस्व का निर्धरन करने के लिए नियुक्त सर्वेक्षक अधिकारी से है एक अधिकारी के रूप में उसके बारे में जानकारी शेर्शा सूरी के जमाने से ही मिलती है शाजहा के शासनकाल में Amin को प्रतेक महल अर्थात एक गाउं या गाउं के समूह में नियुक्त किया जाता था और वो शिकदार अर्थात परगना स्तरिय अधिकारी को राजस्व संग्रहन में सहायता देता था महल भी देखें Amin इस इस्तिला से मुराद सर्वे करने वाले उस कारकुंद से है जिसकी तकरीरी माल गुजारी का तकमीना लगाने के लिए की जाती थी शेर्शा के दोर से बहैसित अफसर इसका पता चलाता है शाजहां के दोर में Amin हर मुहाल यानि गाओं या गाओं के मजमुए में मतीन किये गए थे जो माल गुजारी वसूल करने में शिकदार यानि परगना सतय के अफसर की मदद किया करते थे मजीद देखें महाल Amir, Umra The plural of Amir is Umra They were generally leaders or commanders With the expansion of Islamic State under the Caliphs The Umra were appointed as governors of the newly conquered provinces In Delhi Sultanate, they formed a part of the nobility Amir, Umra Umra शब्द, Amir शब्द का बहुवचन रूप है या आम तोर पर सरदार अथवा सेना प्रमुख होते थे खलीफाओं के अधीन इसलामी सामराज्य के विस्तार के साथ उम्रा नए जीते गए क्षित्रों के गवर्नर बना दिये गए दिल्ली सल्तनत में वेकुलीन वर्ग का हिस्सा होते थे Amir, Umra Amir की जमा उम्रा है ये बाल अमूम काईद या सिपाह सहलार होते थे इसलामी रियासत की तोसी के बाद खलीफा के दौर में नई मफ्तुआ रियासतों में गवर्नर की हैसियत से उम्रा मुकरर किये गए थे दिल्ली सल्तनत में वो उम्रा का एक हिस्सा थे Amphora The term refers to a large oval-shaped two-handled ceramic jar occasionally in metal with pointed or rounded base and a long neck narrower than the body. It was used by the ancient Greeks and Romans to store and transport liquid products such as wine, olive oil, etc. Such amphora are reported in large numbers from अरिकामेडू and कांचिपुरम in South India. Amphora इस शब्द का तात पर रहे एक बड़े अंडाकार दो हत्थों वाले ज्यादा तर मिट्टी से कभी-कभी धातू के भी बने मर्तबान से है जिसका आधार नुकीला या गोल होता है और इसके मुख्य भाग की तुलना में इसकी गर्दन, संकरी और लंबी होती है प्राचीन, ग्रीस और रोम के लोग इसका इस्तिमाल, शराब, जैतून का तेल जैसे तरल पदार्थों को रखने और लाने ले जाने के लिए किया करते थे ऐसे एमफोरा, दक्षण भारत के अरिकमेडू और कांची पुरम क्षित्रों से बड़ी संख्या में प्राप्त हुए है दो दस्ता जुरूफ इस इस्तिला से मुराद बैजवी शकल का एक कुजा जो की कभी कबार धातू से बना हुआ है जिस पर दो दस्ते लगे होते हैं ये नोगदार या गोल शकल में होता है इसकी गर्दन पतली और जिसम के मुकाबले लंबी होती है इसे कदीम जमाने में युनानी और रोमी सैयाल मसलन शराब, जैतून का तेल वगेरा जमा करने और नकलो हमल के लिए इस्तिमाल करते थे इस तरह की सुराही नुवाद दो दस्ता जुरूफ जुनूबी हिंदुस्तान के आरकी मेडू और कांची पुरम में कसीर तादाद में दरियाफ्थ होते हैं पेज 5 अंगलिकन चर्च, सी चर्च अंगलिकन चर्च, चर्च देखें अंगली की चर्च, मजीद देखें, चर्च, कलीसा Anthropology It is the study of human societies, their physical characteristics, culture, customs, modes of behavior, their relations with other groups, as well as all other aspects of human culture, past and present. Major sub-fields of this discipline include Physical Anthropology, Social Anthropology and Anthropological Linguistics मानव विज्ञान ये मानवीय समाजों, उनकी शारिरिक विशेशताओं, संस्कृतियों, रीति रिवाजों, व्यवहार की विधियों, अन्य समूहों के साथ उनके संबंधों और मानव संस्कृति के अतीत वावर्तमान से संबंधित पहलूँ का अध्ययन है। इस विज्ञान के कुछ उपक्षित्रों में शारिरिक मानव विज्ञान, सामाजिक मानव विज्ञान और मानव विज्ञानिक भाषा विज्ञान शामिल है। इल्म बश्रियात ये एक ऐसा इल्म है जिसमें इनसानी माश्रों और इनकी तबीक खुसूसियात, तौर तारीक और दूसरी जमातों के साथ रवावता नेज इनसानी तहजीब के गुजिश्चता और मौजूदा दूसरे पहलूँ का मुतालग किया जाता है। इस इल्म के एहम जैली शोबों में तबी इल्म बश्रियात, समाजी इल्म बश्रियात और लसानी इल्म बश्रियात को बयान किया जाता है। और स्त्री निम्नवर्ण अत्वाजाती की होती है। प्रतिलोम भी देखें। अनुलोम ये इस्तला आला जात के मर्द और उची जात की खातून के दर्मिया होने वाली शादी की शकल को जाहिर करती है। मजीद देखें प्रतिलोम Apartheid in completely segregating the white, the colored and black people and bestowed on the white people of European origin immense privileges at the cost of the indigenous black population who were confined to 10 African homelands irrespective of their place of residence. However, beginning with 1991, the practice was gradually dismantled and most of the discriminatory social legislations which provided the legal basis to apartheid were repealed owing to persistent international censure and a prolonged struggle led by the African National Congress and its leader Nelson Mandela. Rangbhedhaneeti इस शब्दकार्थ है नसलिये आधार पर लोगों के बीच भेदभाव बरतना. दक्षन अफरीकी संग में ये वहां की प्रभुत्वशाली गोरी सरकारद्वारा प्रयोग में लाई गई एक आधिकारिक नीती थी. ये नीती Population Registration Act, Group Areas Act 1950 तथा 1954 और 1955 के Land Acts जैसे भेदभाव पूर्ण कानूनों पर आधारित थी. सामोही क्रूप से इन कानौनोंने श्वेद लोगों को पूरी तरह से अष्वेद लोगों से अलग रखने में मदद की तथा ये यॉरपिये मूल के श्वेद लोगों को अनेक विशेशाधिकार दे दिये, जबकि मूल अश्वेत जनसंख्या इन अधिकारों से वन्चित ही रही इन अश्वेत लोगों को उनके निवास्थान की परवाह किये बिना दस अफरीकी स्वदेशी क्षित्रों तक ही सीमित कर दिया गया हाला की 1991 की शुरुआत से धीरे धीरे इस नीती को विघटित कर दिया गया और निरंतर अंतराश्ट्रे निंदा तथा अफरीकी नाशनल कॉंग्रिस और इसके नीता नेलसन मंडेला के नितृत्व में होने वाले लंबे संगर्श के कारण ऐसे अधिकांश भेद भावपूर् जिन्होंने रंग भेद नीती को कानूनी आधार प्रदान किया था रद्द कर दिये गए नसली अजबियत आसान जबान में इस इस्तला का मतलब नसल की बुनियात पर लोगों को अलग करना है ये मुतहद्ध जुनूबी अफरीका में इम्तियाजी सुलूक पर मुबनी कवानीन मसलन पॉपिलेशन रजिस्ट्रेशन एक्ट यानि कानून बराय अंदराज आबादी 1950 का ग्रुप एरियाज एक्ट यानि कानून बराय तन्जीम इलाका 1950 और 1954 की लैंड एक्ट की शकल मे सफेद फाम लोगों की बरतर हकूमत की सरकारी पॉलिसी थी। जापता रफता रफता तूटने लगा और इम्तियाजी समाजी कवानीन जिनकी वज़ा से नसल की बुनियात पर लोगों को अकाइदा करने के लिए कानूनी जवास फराहम हुआ था। जापता पॉलिस वास वास बुलिस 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 टूनुआ बूलिस परेज़ परिज़ टूब बूलिस अवास। Another distinctive feature of Arabesk was elaborate interweaving of lines, leaves, flowers and calligraphic presentation of Quranic verses. In India, the early example of the Arabesk style can be seen in the buildings of the Qutb complex in Delhi. Arabesk ये वास्तुकला शिल्प की आलंकरिक शैली का एक प्रमुख रूप था, जिसका प्रयोग मध्धी युग में इमारतों की दीवारों पर किया जाता था. इस शैली में अधिक तर जामितिये और फूल पत्तियों वाली सनरचनाओं का इस्तेमाल किया जाता था. इस शैली की एक और विशेशता ये भी थी कि इस मेरे खाएं, पत्तियां, फूल और सुन्दर अक्षरों में लिखी कुरान की आयतें सभी आपस में मिली जुली होती थी भारत में अरबेस्क शैली का प्रारंबिक उधारन दिली में स्थित कुतुब आहाते की इमारतों में देखा जा सकता है बेल बूटे, ये फन तामीर से वाबस्ता एक नुमाया तर्ज अराईश था जिसका इस्तिमाल एहदो सती के दौरान होने वाली इमारतों की दिवारों पर किया जाता था इसमें अकलीदी नक्ष और फूल पत्तियों का इस्तिमाल कसरत से किया जाता था इस तर्ज की दीगर इम्तियाजी खुसूसियात में गुदे हुए खुतूत, पत्तियों, फूलों और पुरानी आयतों की खताती शामिल थी हिंदुस्तान में बेल बूटे तर्ज की इप्तिदाई मिसालें उतुप आहाता की इमारतों में देखी जा सकती है Arabic Language Written from right to left, Arabic is a Semitic language like Hebrew and Armaic The language is spoken widely in West Asia and North Africa The influence of the Arabic language can be seen in the languages that are spoken in the Islamic world Arabic words have also found their way into European languages like Portuguese and Spanish Arabic, भाशा दाईयोर से बाईयोर लिखी जाने वाली Arabic भाशा, अरमाइक और हिब्रू की तरह ही सामी परिवार की एक भाशा है ये भाशा पश्चिमी एशिया और उत्री अफ्रीका में व्यापक रूप से बोली जाती है अरबी का प्रभाव इसलामी दुनिया में बोली जाने वाली भाशाओं पर देखा जा सकता है अरबी भाशा के शब्द पुर्टगाली तथा स्पैनिश चैसी यॉरपिय भाशाओं में भी मिलते हैं अरबी जबान अबरानी और अरामी की तरहां दाएं से बाएं लिखे जाने वाली अरबी एक सामी जबान है ये जबान मगरिबी एशिया और शुमाली अफ्रीका में बहुत ज्यादा बोली जाती है अर्भी जबान के असरात मुस्लिम मुमालिक में बोले जानी वाली जबानों पर देखे जा सकते हैं पुर्टुगाली और हस्पानवी जैसी यूरूपी जबानों में भी अर्भी अल्फास मिलते हैं अर्माइक यह शब्द एक ऐसी लिपी और भाषा का सूचक है जो अकैमेनिट लोगों द्वारा छटी शताबदी ईसापूर्व में भारतिय उप महाद्वीब के पश्चिमुत्तर भाग में शुरू की गई थी अरामी इस इस्तलह से मुराद एक रस्म लखत और जबान है अकामेनिट सल्तनत ने बर्र सगीर हिंदुस्तान के शुमाल मगरिबी हिस्से में छटी सदी कबल मसी इसे मुतारूफ कराया था अराजी अराजी, that is plural of earth, meaning land, is an Arabic word that refers to a measured plot of land, particularly agricultural, for fixing land revenue अराजी ये अर्बी भाषा का एक शब्द है ये अर्ज का बहुवचन रूप है, जिसका अर्थ है जमीन भूर अजस्व निर्धारत करने के लिए मापी गई खास तोर पर खेती की जमीन को अराजी कहा जाता है अराजी अराजी याने अर्ज की जमा बामाईने जमीन एक अर्बी लब्ज है जिससे मुराद जरई खेत का वो हिस्सा है जिसकी पैमाईश खास तोर पर मालगुजारी के ताईम के लिए की जाती है Arch The term refers to an inverted U-shaped curved structure that spans the opening between two columns. It supports the weight above it. The central stone in an arch is known as the keystone. There are various kinds of arches such as cobbled arch, typical horse shoe type arch, pointed arch etc. Bulban's tomb at Meroli was the first true arch of horse shoe type in India. महराब महराब एक उल्टे यू आकरिती की वक्र संरचना होती है जिसके सेरे दो खंबों पर टिके होते हैं जिससे खंबों के बीच की खाली जगा ढग जाती है. ये संरचना उपर का बोज संभाले रखती है. महराब के बीच वाले पत्थर को मुख्य पत्थर कहा जाता है. महराबें कई किस्म की होती हैं जैसे तोडेदार महराब, घोडे की नाल के आकार की महराब, नुकीली महराब आदी. दिल्ली में महरोली में बना बल्बन का मकबरा, भारत में घोड़े की नाल की आकार वाली महराब का पहला सटीक उधारन है महराब, इस इस्तला से मुराद उल्टे यू की तरह बनाई गई कमान नुमा शकल है जो दो सुतूनों के माबीन फासले को मिलाती है ये इसके बलाई हिस्से के बोच के लिए सहारे का काम करती है महराब के मरकजी पत्थर को कलीदी पत्थर कहा जाता है महराबیں मुक्तलिफ किसम की होती हैं जैसे चजजानुमा महराब, घोड़े की नाल की शकल की महराब और नुकीली महराब वगेरा इंदुस्तान में महरौली में बल्बन का मकबरा घोडे की नाल की शकल की महराब की पहली मिसाल है Archaeobotany It is a sub-field of archaeology that studies the plant, that is flora remains, that are obtained from archaeological sites The types of plant remains studied under archaeobotany include macro remains like seeds, wood, charcoal, plant, fibers and tubers and micro remains like fossil, pollen and starch grains The discipline uses such studies to understand those activities that were carried out in the past by societies such as what food they ate, how they obtained it, how and where these were stored and processed etc. This also includes the study of past ecology and the role of humans in selecting and modifying the flora of their environment See also archaeology, archaeozoology पुरा वनस्पती विज्ञान ये पुरा तत्व विज्ञान का एक उपक्षित्र है जिसके अंतरगत पेड़ पौधों अर्थात वनस्पती के उन अफशेशों का अध्ययन किया जाता है जो पुरा तत्वियस थलों से प्राप्त होते हैं पौधों के ये अफशेश दो श्रिणियों में रखे जा सकते हैं जैसे स्थूल अफशेश अर्थात बीज, लकडी, लकडी का कोईला, पौधों के रेशे और कंधमूल और सुक्ष्म अफशेश अर्थात जीवाश्म, पराग और मंडकन ऐसे अफशेशों का अध्ययन अतीत कालीन समाजों की गतिविधियों को समझने के लिए किया जाता है जैसे कि वे क्या खाते थे, अपने खाने की चीज़ें वे कैसे प्राप्त करते थे और कैसे और कहा उनका संग्रहन करते थे या खाने के लिए उन्हें कैसे तयार करते थे इत्यादी इसके अंतरगत उस समय जलवाईयों और परिस्थितियां कैसी थी और अपने पर्यावरन की वनस्पतियों को चुनने और उनको सुधारने में मनुष्य की क्या भूमिका थी इसका भी अध्ययन किया जाता है। पुरा तत्व विज्ञान और पुरा प्रानी विज्ञान भी देखें। पेज 7 इल्म कदीम नबातात नबातियत ये इल्म असारे कदीमा का एक जैली शोबा है जिसके तहत मकामात असारे कदीमा से बरामत पौधे यानी फ्लॉरा के बकायात का मुतालग किया जाता है। नबातियाती बकायात के जिन किस्मों का मुतालग किया जाता है। इन में बाड़ी बाकियात मसलन बीज, लकडी, लकडी का कोईला, पौधों के रेशे, गांठें और छोटी बाकियात मसलन आसार, मुतजाहरा, जैरे गुल और नाशस्ता अनाज शामिल है। इस मुतालग इल्म में गुजिश्टा माशरों की इकटियार करदा सरगर्मियों के बारे में वाकफियत हासिल की जाती है। मसलन, वो कौन सी घिजा खाते थे? इसे कैसे हासिल करते थे? और कहां और कैसे महफूज रखते थे? महफूज रखने के लिए क्या अमल करते थे? वगेरा वगेरा. इसमें गुजिश्टा महुलियात और गर्दो पेश के फ्लॉरा के इंतिखाब वा तर्मीम से वाबस्ता इं परफ्स to the study of the human past with the help of material remains, such as structures of palaces, temples, forts, etc sculptural and other artifacts like bones, seeds, pollen, seals, coins and inscriptions the objectives of archaeology are to recover, record analyse and classify material remains to describe and interpret the patterns of human behaviour that led to its creation and to form an understanding of the reasons behind this. See also Archeobotony, Archeozoology. पुरातत्व विज्ञान इस शब्द का तात्पर भौतिक अफशेशों की सहायता से मानव के अतीद के अध्यान करने से है. इन अफशेशों में तरहा तरहा की चीजें शामिल होती हैं, जैसे मंदिर, महल, किले, आदी की धाचे, मूर्तिकला और दूसरी शिल्पकृतियां, हड्डियां, बीज, पराग, मुहरें, सिक्के और शिलालेक आदी. पुरा तत्व विज्ञान के उद्देशे हैं, भौतिक अफशेशों को प्राप्त करना, उनके अभिलेक तयार करना, उनका विशलेशन और वर्गी करन करना, तथा मानव व्यभार के उन रूपों का वर्णन करना और उन्हें समझना, जिन से प्रेरित होकर मनुष्य ने उ असलन महलात, मंदिरों और किलों वगेरा की सक्त मुझस्समा साजी और दीगर माजवात जैसे हड्डियों, बीजों, जेर गुल, महरों, सिक्कों और कुत्बों वगेरा की मदद से गुजिश्टा इनसानों का मुताला करना है, इल्म असार कदीमा का मकसद मादी बाकियात क अंदराज, तद्जिया और दर्जबंदी करने के साथ इनसानी बरताफ के उन तौर तरीकों को बयान और वजाहत करना है, जिनके सबब मजकूरा असिया वजूद में आए और इनके पसेपुष्ट असबाब की तफहीम में मदद फराहम करना है, मजीद देखें, इल्म रेमान्सान फ्कार फिसॉष्ट इनछाना है क्या सब्सके घोौ छर्डडी वजाण जिनके स्ट अजडे मने झ Aww अर्डड्य के सावष्ट निंद और वीदिया वोर्डड वें इनकेश्ज हैस टौर्णबर स आेजिया है य पुरा प्राणी विज्ञान इस शब्द का तातपर्य पुरा तत्वीय स्थलों से प्राप्त जन्तु अफ्षेशों के अध्ययन से है ये जन्तु अफ्षेश आमत्वर पर जानवरों के कठोर अंग होते हैं जैसे हड़ी, नात, सींग और सीपी आदी पुरा प्राणी विज्ञानी इन अफ्षेशों का अध्ययन ये जानने के लिए करते हैं कि अतीत में जानवरों को पालतु कैसे बनाया गया था और उससे मानव तथा उसके पर्यावरण पर कैसा प्रभाव पड़ा इन अफ्षेशों का अध्ययन करने से बुरा तत्वविदों को पुराने समय के लोगों के भोजन, शिकार की पध्धतियों, पशुपालन तथा पशुओं को मौसम के अनुसार एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के बारे में जानकारी प्राप्त करने में मदद मिल पुरा तत्व विज्ञान पुरा वनस्पति विज्ञान भी देखें। ये जानने के लिए करते हैं कि माजी में जानवर परवरी के क्या तरीके थे और वो इनसान और उसके माहौल पर किस तरह असरंदास होते थे। Archives The term refers to a collection of primary sources such as records, documents, manuscripts or other materials of historical interest. These sources are used for the reconstruction of historical events. In present times, most government and non-government organizations maintain archives to collect, preserve and disseminate such records. There are archives which also preserve audio-visual resources. In contemporary times, digitization has helped archives in the better preservation and handling of massive volumes of records and documents of all kinds. Page 8 अभी लेखागार अभी लेखागार रखती हैं. कुछ अभी लेखागार द्रिश्चे श्रव्य सामगरियां भी रखते हैं. आजकल अभी लेखागारों में दस्तावेजों के भारी संग्रहे को समुचित ढंग से संरक्षित रखने के लिए डिजिटली करण के तरीके को अपनाया गया है. मुहाफिज खाने बराय तारीखी दस्तावेजाद इस इस्तिला से मुराद, इंद्राजाद, दस्तावेजाद, मक्तूतात या तारीखी एहमियत के हामिल दीगर बुनियादी माखजों का मजमुआ है. इन मकाजों का इस्तिमाल तारीखी वाकियात की अजसरे नो तश्कील के लिए किया जाता है. मुझूदा दोर में अक्सर सरकारी और गेर सरकारी इदारे इस तरह के इंद्राजाद और मावाद को हासिल करने, महफूज रखने और नश्रवशाद के लिए आर्काईव का इंतिजाम वा इंसिराम करते हैं. ऐसे आर्काईव्स भी हैं जहां समीवा बसरी रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं. असर हाजिर में हर तरह के दस्तावेजाद वा इंद्राजाद की जखीम जिल्दों को बहतर तौर पर महफूज और इस्तिमाल करने के लिए अद्वी निगारिश ने आर्काईव्स को मदद फर हम की है. on the basis of his or her birth in ancient and medieval societies as in the case of the Brahmins in India, the Patricians in the Roman Empire or the nobility in medieval Europe. But there have also been non-hereditary forms of aristocracies like the upper layer of the Roman Catholic Church which is called the Church Aristocracy and the ruling elites of the elective republics and monarchies, members of which were recruited from the different strata of the given societies. अभिजात तंत्र अंग्रेजी भाषा का aristocracy शब्द युनानी भाषा के aristocracy शब्द से निकला है, जिसका आर्थ है सर्वोत्तम द्वारा शासन. इस प्रकार अभिजात तंत्रिय सरकार का तात्पर्य ऐसे शासन से है, जो ऐसे कुछी सर्वोत्तम व्यक्तियों द्वारा चलाया जाता है, जिनकी नैतिक और बौधिक स्थिती उन लोगों की तुलना में अधिक अच्छी हो, जिन पर वेशासन करते हैं. किन्तु एक व्यापक सामाजिक संदर्भ में ये शब्द समाज के उच्छतम स्तर का सूचक है, अधिकांश मामलों में अभिजात होने की प्रतिष्ठा, प्राचीन तथा मध्यकालीन समाजों में लोगों को उनके उच्छ कुल में उत्पन्न होने से मिलती थी, जैसे भारत में ब्रहमनों को, रोमन सामराज में पैट्रिशियन लोगों को और मध्यकालीन योरप में सामन्त वर्ग को, किन्तु वन्शानुगत अभिजात वर्ग के अलावा अन्य प्रकार के अभिजात भी रहे हैं, जैसे रोमन कैथुलिक चर्च के उपरी स्तर के अधिकारी या पा तबका ए अश्राफिया की हकूमत, इसकी अंग्रेजी इस्तिला एरिस्टोक्रेशी, युनानी लव्ज एरिस्टोक्रेशिया से मुश्तक है, जिसके माइने हकीकत में बहतरीन लोगों की हकूमत है, चुनाचे तबका ए अश्राफिया की हकूमत से मुराद उन बहतरीन उन लोगों के मुकाबले में बुलंद होता है जिन पर वो हुकूमत करते हैं। ताहम वसी समाजी तनाजर में इस इस्तला से मुराद समाज का सबसे आला तबका है। लेकिन अश्राफिया की गैर मौरोसी शकल भी थी। जिसे रूमी कैथलिक चर्च का आला तबका जिसे चर्च का अश्राफिया कहा जाता था। और जमूरी तोर पर मुंतकिब और मुतलक इनान हुकमरा तबका जिनके अराकीन की तक्रीरी समाज के मुक्तलिफ दर्जों से होत लिदी. Aretain Wear. It refers to a type of wear known as terra cigillata, that is stamped pottery. This wear was produced between the 1st century BCE and the 1st century CE at Aratium from where the name Aretain comes, the modern day Ariso in Italy. It is a red-coloured pottery with a glossy surface. It was often made from moulds in both plain and decorated forms. Relief designs, i.e. raised designs, were also made in moulds and then applied to the vessels. This wear was traded throughout the Roman Empire and beyond during this period. Aretine Patr इस शब्द का तात्पर्य विशेश प्रकार के पात्रों से है, जिने टेरा सिगी लाटा कहा जाता है. अरेटाइन पात्रों का निर्मान पहली शताबदी ईसा पूर्व और ईसा की पहली शताबदी के दौरान इटली के अरेटियम क्षेत्र में हुआ था, जिसे आज कल अरेजो कहा जाता है. अरेटियम में बने होने के कारण ही इन बर्तनों को अरेटाइन पात्र कहा जाता है. ये बर्तन लाल रंग के होते थे और इनकी उप रिसते चमकदार होती थी. अरेटाइन बर्तन अक्सर सांचों की सहायता से सादे और सजावती दोनों रूपों में बनाए जाते थे. उभरी हुई सनरचनाय भी सांचों में बनाई जाती थी और फिर उन्हें बर्तनों पर चिपका दिया जाता था. उन दिनों इन पात्रों का क्रएविक्रेए गिलाटा यानि ठपेदार मिट्टी का बर्तन के नाम से जाना जाता था इस तरह के बर्तन पहली सदी कबल मसी और पहली सदी ईस्वी के दोरान इटली के अरेटियम में तयार किये जाते थे जिसकी तरफ मनसूब करके इसका नाम एरेटाइन रखा गया इसको अब अरेज़ो कहा जाता है ये बर्तन सुर्ख रंग के होते थे जिसके उपरी हिस्से चमकदार होते थे ये अकसर साचे की मदद से सादा और मजीन दोनों तरह के बनाए जाते थे रिलीफ नक्षो निगार याने उबरी हुई डिजाइन साचे में ढ़ाल कर बनाए जाते थे इसके बाद उन्हें बर्तनों पर लगाया जाता था इस दौर में इन बर्तनों की तिजारत पूरी रोमी सल्तनत और रोम से बहार की जाती थी Page 9 Artifact The term refers to any object which has been manufactured, used or modified by humans. Artifacts are an important source for reconstructing history. These include tools, weapons, utensils, ornaments, houses, buildings, art and other products of human activity. See also Archaeology शिल्पकृती इस शब्द का तात्पर्य किसी ऐसी वस्तु से है जो मनुष्यों दोरा बनाई गई, इस्तेमाल में लाई गई या सुधारी गई हो. इतिहास की पुनर सन्रजना के ये एक प्रमुक्स रोथ हैं. शिल्पकृतियों में ओजार, हथियार, बरतन, गहने, घर, इमारते, कलाकृतियां और मनुष्यदरा बनाए गए अन्य उत्पाद शामिल हैं. पुरा तत्व विज्ञान भी देखें. सन्नाई का नमूना इस इस्तिला से हर वो चीज मुराद है जिसे इनसान ने तयार, इस्तिमाल या इसे तर्मीम किया हो. माजवात, तारीख की तामीरी नौ के लिए एहम माखाज हैं. इन में आउजार, इसले, बरतन, जेवरात, मकानात, इमारात, फानून और इनसान की तयार करदा दीगर तमाम चीजे शामिल हैं. मजीद देखें, इल्म असारे गदीमा. आर्टिजान तर्म रफर्स तो अ परसन वो इस मैनूली स्किल्ड इन सम हैंडिक्राफ्ट. इसी हस्त शिल्प में कुशल हो और स्वैम अपने हाथ से शिल्पकृती तयार करता हो. बढ़ई, बुनकर, लोहार और सुनार सभी शिल्पकार की शुनी में आते हैं. दस्तकार इस इस्तला से मुराद वो शक्स है जो दस्तकारी में महारत रखता हो. बढ़ाई, बुनकर, लोहार, सुनार वगेरा का शुमार दस्तकारों में होता है. बुनकर वगेरा स्कारों एला अरों गाला वैंनार वगेराbyaरी वाला है. than only territorial terms, as the land where the norms of Varna and Ashram were observed. Atonement Acts, i.e. Pryashchit, were recommended for those who crossed the boundaries of आर्यवर्द. आर्यवर्द, धर्मसूत्रों और धर्मशास्त्रों, लगभग छटी शताब्दी ईसापूर्व से, के अनुसार आर्यवर्द का शाब्दिकर्थ है, आर्यों का निवास स्थान. इन ग्रंथों में इस शब्द को भिन भिन अर्थों में परिभाशित किया गया है, जैसे गंगा और यमुना के बीच का प्रदेश, उत्तर में हिमालय से दक्षण में विंध्याचल के बीच स्थित प्रदेश, कलकवन संभवतह आज का उत्तर प्रदेश, के पश्चिम और व आर्यवर्थ को केवल भौगौलिक अर्थ में परिभाशित करने की बजाए, सामाजिक अर्थ में एक ऐसे प्रदेश के रूप में परिभाशित किया गया था, जहां वर्णा श्रम धर्म का पालन होता था, जो लोग आर्यवर्थ की सीमाओं का उलंगन करते थे, उन्हें प उक्तलिफ तरीके से बयान किया है जैसे गंगा और जमुना का दर्मियानी इलाका, शुमाल में हिमालिया से जुनूब में वंद्या का दर्मियानी इलाका, कलक्वन गालिबन अब ये उत्तर परदेश में वाके है के मगर्ब का इलाका, विनाशन जहां सरस्वती गायब हुई के मश्रिक और जुनूबी हिमाल्या परियात्रा और वंद्या पहाडों के शुमाल में वाके मकाम को आर्यवर्थ से ताबीर किया गया कभी-कभी इस इस्तिला का इस्तिमाल महस जोगराफिया सियाक से ज्यादा समाजी तनाजिर में किया गया जैसे वो जगह जहां वरण और आश्रम जापतों की पाबंदी होती थी, वो लोग जो आर्यवर्थ की हुदूत को पार कर जाते, उन्हें कफारा अदा करना पड़ता था आश्रम, this is a Sanskrit term found in the Dharmasutras circa 600 BCE onward and Dharmashastras circa 200 BCE onward It indicates four stages or ashramas in the life of a dvija namely Brahman, Kshatriya and Vaishyas The four ashrams were Brahmacharya, a period meant for the observances of celibacy and the acquisition of Vedic learning Gurihastha or the state of being a householder with obligations to marry, reproduce and perform rituals Vanaprastha or the observance of a period of partial renunciation in the forest and Sannyasa or complete renunciation The ashram system went through several stages of development It is difficult to determine the extent to which the system was actually followed in the social context See also dvija, Varna आश्रम, इस संस्कृत शब्द का प्रयोग धर्मसूत्रों लगभग 600 ईसा पुर्व से और धर्मशास्त्रों 200 ईसा पुर्व से में मिलता है ये द्विज अर्थात ब्रहमन, ख्रत्रिये और वैश्य के जीवन की चार अवस्थाओं अथ्वा आश्रमों का सूचक है ये चार अश्रम थे ब्रहमचर्य वो अवस्था जब dvij ब्रहमचर्य व्रत का पार्यन करते हुए वेदों का ज्ञान प्राप्त करता था गुरिहस्त जब वो विवाह करके घर बसाता था और संतान उत्पन्न करने तथा धर्मकर्म संपन्न करने का दायत्वनिभाता था वानप्रस्थ जब वो घर बार छोड़कर वन में रहने चला जाता था और सन्यास जब वो सब कुछ छोड़कर पूर्ण सन्यास ले लेता था आश्रम व्यवस्था विकास की कई अवस्थाओं से गुजरी थी ये सुनिश्चित करना कठिन है कि सामाजिक संदर्भ में आश्रम प्रणाली का किस सीवा तक पालन होता था द्विज वर्न भी देखें पेज 10 आश्रम ये एक संस्कृत इस्तिला है जो के धर्म सूत्रों तक्रीबन माबाद 600 कबल मसी और धर्म शास्त्रों तक्रीबन माबाद 200 कबल मसी में मौजूद है ये द्विज याने ब्रहमन शत्रिया और वैश की जिंदगी के चार मरहलों या आश्रम की निशान देही करती है चार आश्रम ब्रहमचरिया, ग्रिहस्त, वानप्रस्त और सन्यास हैं ब्रहमचरिया से मुराद एक मुद्दत है जिसमें तजरों की पाबंदी और दीद की तालीम हासिल की जाती है ग्रिहस्त में शादी की जिम्मेदारियों के साथ एक घरेलू जिंदगी गुजारना, अवजाईश नसल और मजहभी रसूम की अदाइगी वगेरा की पाबंदी की जाती है वानप्रस्त में जंगल में तजवी तोर पर तरक दुनिया की पाबंदी और सन्यास में मुकमल तरक दुनिया की पाबंदी की जाती थी निजाम आशरम तरक्की के मुख्तलिफ मराहिल से गुजरता रहा है समाजी सियाकों सबक में इस निजाम पर कहां तक अमल किया गया इसे मुतमाइन करना मुश्किल है मजीद देखें दो द्विज वरन ठाषार बुथर बस्क्रायाइन सबस्क्राइअस अश्वमीद इस शब्द का तात पर एक ऐसे यग्गे से है जो उन शासकों द्वारा संपन्न किया जाता था जो अपने प्रतिद्वंत्वियों पर आधिपत्ते प्राप्त करने की इच्छा रखते थे इसके लिए शाही सेना की टुकडी की देखरेख में एक अश्व को एक वर्ष तक अपनी इच्छा से किसी भी प्रदेश में घूमने फिरने के लिए छोड़ दिया जाता था घोड़ा जिस जिस प्रदेश में बे रोग टोग घूमता था वो प्रदेश उस राजा के अधीन समझा जाता था यदि कोई शासक उस घोड़े को पकड़ लेता तो ये समझा जाता था कि घोड़े को पकड़ने वाला शासक अश्वमेद करने वाले राजा के आधिपत्ते को मानने के लिए तैयार नहीं है ऐसी स्थिती में दोनों शासकों के बीच लड़ाई सुनिश्चित थी यदि घोड़ा सफलता पूरवक अश्वमेद करता मालिक के पास लोटा था तो ये समझा जाता था कि अश्वमेद करता का आधिपत्ते स्वीकार कर लिया गया है ततपश्चात एक विशाल यग्य का आयोजन किया जाता जिसमें उस घोड़े की बली दे दी जाती थी अश्वमेद इस इस्तिला से मुराद कुर्बानी की एक रस्म है जिसे वो हुकमरा अनजाम देते थे जो अपने हरीफों पर बालादस्ती हासिल करने के खौईशमंद होते थे इस मकसद के लिए शाही खदाम की निगरानी में एक साल तक घोड़े को अवारा छोड़ दिया जाता था और वो तमाम जमीने जिन पर घोड़ा गुजरता था उस पर बादशा की मिलकियत तसलीम कर ली जाती थी किसी हुकमरां के जरीए इस घोड़े को गिरफतार करने की माई ने इस रस्म के अदा करने वाले बादशा के इख्तियार को चैलेंज करना था चुनाचे दो हुकमरां में जंग छिड़ जाती थी घोड़े की कामियाब बापसी शाही मालिक की गेर मुंतजा ताकत की अलामत समझी जाती थी इसके बाद बाकाइदा शांदार यग्ये का इतमाम किया जाता था जिसमें इस घोड़े की कुर्बानी दी जाती थी आलिया In Sufism, आलिया means an affectionate and compassionate being. They were believed to have proximity to Allah because of their spirituality. The आलिया was known to be free from all vices. Many renowned Sufis were called आलिया, such as Sheikh Nizamuddin आलिया. आलिया Sufi मत के अनुसार आलिया आलिया के प्यारे लोग होते थे. ऐसे सनेही दयालू लोग अपनी आध्यात्मिक्ता के कारण आलिया के नस्दीक समझे जाते थे. ऐसा माना जाता था कि आलिया सभी दोशों से मुक्त थे. बहुत से Sufis को आलिया कहा जाता था, जिन में से Sheikh Nizamuddin आलिया भी एक थे. आलिया खुदा रसीदा यानि खुदा के करीब होते थे. बहुत से मारूफ सूफियों को आलिया कहा जाता था, जैसे Sheikh Nizamuddin आलिया. Australopithecus It is a label given to a stage in the development of hominids towards the stage of Homo erectus. The Australopithecus had a smaller brain size but heavier jaws and a larger teeth than the latter. Australopithecus ये नाम मानव विकास के उस चरण के लिए प्रयूक तो होता है, जब मानव Hominid अवस्था से Homo erectus अवस्था की और अग्रुसर हो रहा था. Australopithecus का मस्तिश्क, Homo erectus की तुलना में छोटा होता था, लेकिन उसके जबडे अपेक शक्रित भारी और दांथ बड़े होते थे. Australopithecus, ये इंसानी इर्ताका के एक मरहले को दिया गया नाम है, जिसमें Hominids की तरकास्त कामत इंसान Homo erectus की तरफ हुई. Homo के मुकाबले में, Australopithecus के दिमाग का साइज छोटा होता था, मगर इसके जबडे भारी और दांथ बड़े होते थे. Axis Powers It refers to the military alliance that had been formed by Germany, Italy and Japan during the Second World War to fight against the allied powers. Initially, Germany and Italy formed what is called the Rome-Berlin Axis in 1936. With enhanced military and political ties, it came to be renamed as the Pact of Steel in 1939. In 1940, it came to be known as the Tripartite Pact, with the inclusion of Japan. Thereafter, Hungary, Romania, Bulgaria and the Nazi-created states of Slovakia and Croatia also joined this pact, making it into a formidable alliance. However, in 1945, the war ended with the defeat of the Axis Powers. Page 11 धुरी शक्तियां इस शब्द का तात्पर्य उस सैनिक संधी से है, जो द्वितिये विश्वयुद्ध के दौरान, जर्मनी, इटली और जापान द्वारा मित्र शक्तियों के विरुद्ध लड़ने के लिए की गई थी. प्रारंभ में जर्मनी और इटली ने 1936 में एक गठजोड बनाया, जिसे रोम बरलिन धुरी कहा जाता है. जब सैनिक तथराजनीतिक संबंधों में वृद्धी हुई, तो 1949 में इसे पैक्ट अफ स्टील का नाम दिया गया. 1940 में जब जापान इस मैत्री गठजोड में आ मिला, तो इसे ट्राइपार्टाइट पैक्ट अर्थात त्रिपक्षिय समझोता के नाम से जाना जाने लगा. इसके बाद हंगरी, रुमानिया, बुल्गारिया और नाजी निर्मित स्लोवाकिया और कुरेशिया राज्य भी इस मैत्री अनुबंध में शामिल हो गये, जिससे ये एक विशाल गठजोड बन गया. किन्तो 1945 में धुरी शक्तियों की हार के साथ ही द्वितिये विश्वयुद समाप्थ हो गया. महवरी ताक्तें इससे मुराद एक फौजी इत्तिहाद है जिसे जर्मनी, इटली और जापान ने दूसरी आलमी जंग के दोरान इत्तिहादी ताक्तों के खिलाफ जंग के लिए तशकील दिया था. इप्तिदा से जर्मनी और इटली ने 1936 में रोम बर्लिन एक्सिस के नाम से तशकील दिया था. फौजी और सियासी मुहाइदों के इजाफे के साथ उस नाम को बदल कर 1949 में पैक्ट ओफ स्टील कर दिया गया. 1940 में जपान की शमूलियत के बाद ये से फरीकी मुहाइदे के नाम से मारूफ हुआ. इसके बाद हंगरी, रोमानिया, बुल्गारिया और नाजी के कायम करदा, स्लोवाकिया और कुरेशिया की रियास्तें भी इस खौफनाक इतिहाद में शामिल हो गई. बहरहाल, 1945 में ये जंग महवरी ताकतों की शिकस्त के साथ खत्म हुए. दुक्त बहरती कॉषिक, बहरती कॉषिक, बदी लिंग लिंग्रो, एसिस्तेंस इन चर्थिन, मिनाक्षी कुकरेती, फ्रेम्र काद्विर्ट अजीत होरो, ब्रोड्ट्शन चर्थिन वंदना अरिमर्दन, प्रॉड्शन दिर्देट बादिन विमलेश चाथरी, and इस प्रि CET, NCERT, New Delhi, India.